Haryana में चुनाव की तारीख जैसे जैसे करीब आ रही है, वैसे वैसे Congress की अंदरूनी कलह भी सामने दिख रही है। प्रदेश का आलम कुछ ऐसा है कि एक तरफ कुमारी शैलजा की नाराजगी तो दूसरी तरफ मनोहर लाल के सियासी ऑफर ने राजनीतिक गतिविधियों को बढ़ा दिया है। Congress को परेशानी में डाल दिया गया है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या बीजेपी में शामिल होंगी शैलजा? क्या शैलजा की नाराजगी को दूर कर पाएगी Congress? शैलजा के जाने के बाद हरियाणा में Congress को कितना नुकसान होगा? हरियाणा में पिछले 10 सालों में वनवास दूर करने की कोशिश में Congress लगी हुई है। चुनावी परिणाम जब पिछला विधानसभा का आया था तो वाकई में Congress को मुंह की खानी पड़ी थी। वजह यही है कि उनकी जो गुटबाजी थी वो खत्म होती नहीं दिखाई पड़ी थी। 5 साल बीत जाने के बाद 24 में भी स्थिति वैसी ही है और इस बार भी अगर उन्हें मुंह की खानी पड़ी तो उसकी वजह कुमारी शैलजा का सियासी कद हो सकता है, हरियाणा का चुनावी समीकरण हो सकता है। सूत्र कह रहे हैं कि खेमेबाजी के चलते कुमारी शैलजा Congress से नाराज चल रही हैं और जल्द ही बीजेपी का दामन थाम सकती हैं। चर्चा इस बात की भी है कि मौके को देखते हुए बीजेपी ने भी ऑफर दे दिया है। यदि कुमारी शैलजा बीजेपी के ऑफर को मान लेती हैं तो हरियाणा में क्या सियासी समीकरण होगा, इस पर थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। दरअसल कुमारी शैलजा जो है वो विरासत की राजनीति कर रही हैं और बड़ा दलित चेहरा है। कुमारी शैलजा को राजनीतिक जो करने की शिक्षा दीक्षा है वो उनकी विरासत में मिली है। उनके पिता चौधरी दलबीर सिंह Congress के दिग्गज नेता थे। शैलजा भी मनमोहन सरकार में मंत्री थी। इस समय सिरसा से सांसद हैं। अंबाला से भी वो चुनाव जीत चुकी हैं। Congress के भीतर शैलजा की छवि एक दलित चेहरे की है, दलित नेता की है। हरियाणा में दलितों की आबादी 20% से ज्यादा है। इस समुदाय के लिए विधानसभा की 90 में से 17 सीटें सुरक्षित हैं। हालिया लोकसभा चुनाव में दलितों के वोट Congress को जमकर मिले थे। शैलजा भी बड़ी मार्जिन से चुनाव जीती थी। इसके बाद से ये कयास लगाए जा रहे थे कि शैलजा बड़ी भूमिका में दिखाई पड़ेगी। CSDS के मुताबिक लोकसभा चुनाव में 68% दलितों ने Congress के पक्ष में वोट किए थे, जो 2019 से करीब 40% ज्यादा थे। यानी दलित वोटर्स जो है वो थोड़ा सा Congress से छिटकते नजर आएंगे अगर कुमारी शैलजा बीजेपी की तरफ जाती हैं तो ये एक बड़ा नुकसान Congress को है। दूसरी जो बड़ी बात है शैलजा को लेकर वो ये कि अंबाला और सिरसा की सीट पर उनकी अच्छी पकड़ है। अंबाला और सिरसा लोकसभा के अधीन विधानसभा की तकरीबन 20 सीटें आती हैं, जिस पर शैलजा की मजबूत पकड़ है। शैलजा अंबाला और सिरसा सीट से चुनाव जीत चुकी हैं। शैलजा के जिन 9 लोगों के टिकट मिले हैं वो भी इसी इलाके से आते हैं। पिछले चुनाव में अंबाला लोकसभा की 10 में से 5 सीटों पर Congress को जीत मिली थी। इस तरह सिरसा की 10 में से सिर्फ 2 सीटें ऐसी हैं जिस पर कि Congress को जीत मिली थी, यानी कुल 20 में से 7 सीटें ही Congress 2019 में जीत पाई थी। कहा यह गया कि अगर इस बार शैलजा नाराज हो गई तो इसका असर ज्यादा से ज्यादा सीटों पर दिखाई पड़ेगा।
Haryana में भी विधानसभा की कुल 90 सीटें हैं, जहां सरकार बनाने के लिए 46 जादुई आंकड़ा है। 2019 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 40 सीटें जीत में मिली थी, लेकिन निर्दलीय और जेजेपी विधायकों के सहारे बीजेपी ने सरकार बना ली थी। हालिया लोकसभा चुनाव की बात करें तो 90 में से 44 सीटों पर बीजेपी है और 42 पर Congress और 4 सीटें आम आदमी पार्टी को बढ़त में मिली थी। अब बात करते हैं कि कुमारी शैलजा Congress से नाराज हैं क्यों। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के बीच सिरसा से सांसद कुमारी शैलजा की नाराजगी की खबर इसलिए ज्यादा तूल पकड़ती दिखाई पड़ रही है क्योंकि मौसम चुनावी है। टिकट बंटवारे में तरजीह न मिलने की वजह से शैलजा नाराज हैं, इस तरीके की चर्चा है। Congress ने जिन 89 सीटों पर टिकट की घोषणा की है उनमें से शैलजा गुट के मात्र 9 सीटों पर ही उनके लोग हैं। भूपिंदर हुड्डा के 72 और रणदीप सुरजेवाला गुट के 2 लोगों को टिकट मिले हैं, ऐसी चर्चा है। शैलजा ने हाल ही में मुख्यमंत्री पद पर भी दावेदारी ठोकी थी, लेकिन हाईकमान ने इसमें कोई विशेष रुचि नहीं दिखाई। इसके बाद से शैलजा मेन फ्रेम से, पिक्चर से गायब है। हाल ही में शैलजा ने Congress के प्रभारी पर एक ही पक्ष के लिए काम करने का आरोप भी लगाया था। वो पक्ष कोई और नहीं, हुड्डा का पक्ष है। इतना ही नहीं, Congress ने हरियाणा को लेकर जब मैनिफेस्टो जारी किया तो उस मंच पर भी शैलजा नहीं दिखाई पड़ी। हालांकि पार्टी के स्टार प्रचारकों की सूची में उनका नाम जरूर शामिल है। शैलजा के अलग हो जाने पर Congress को बहुत ज्यादा नुकसान हरियाणा में देखने मिल सकता है, उठाना पड़ सकता है अगर शैलजा पाला बदलती हैं तो। कायदे से चुनावी मौसम में अच्छा यही है कि Congress शैलजा को मना ले, लेकिन वो जिस तरीके से मेन पिक्चर से गायब है, मेन फ्रेम से गायब है, ऐसा लगता है कि वो इतनी जल्दी मानेंगी नहीं। और अगर मान भी जाती हैं तो वो समय बहुत कम बचा हुआ है जिसमें कि उनका बहुत ज़्यादा जो असर है वो दिखाई पड़े, क्योंकि जिस तरीके से इस वक्त वो अलग थलग दिखाई पड़ रही हैं, घर पर बैठी हैं, लोगों से मिल रही हैं, लेकिन कैंपेन नहीं कर रही हैं। ऐसा होगा कि जब वो प्रचार प्रसार के लिए नहीं निकलेंगी, बाहर नहीं जाएंगी, तो अब चुनाव में बहुत कम वक्त बचा है, 5 अक्टूबर नज़दीक ही है, उससे सीधा नुकसान Congress को उठाना पड़ेगा और Congress का नुकसान सीधे सीधे बीजेपी को फायदा देगा। और हो सकता हो बीजेपी इसी गुटबाजी की वजह से, इसी कुमारी शैलजा की नाराजगी की वजह से हैट्रिक लगा जाए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।